स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, हाल ही में खबरों में रही एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी बस्ती Dharavi स्थित है। ए दिल्ली में, बी बंगलुरु में, सी कोलकाता में या डी मुंबई में। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी मुंबई में। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Dharavi क्या है? Dharavi एशिया में झुग्गी बस्तियों का सबसे बड़ा समूह है। यह मुंबई के ठीक मध्य में स्थित है। यह 300 हेक्टेयर में फैला हुआ है, जिसमें से 240 हेक्टेयर भूमि को राज्य सरकार ने परियोजना हेतु अधिसूचित किया है। इसकी स्थापना वर्ष अठारह सौ बयासी में ब्रिटिश काल के दौरान हुई थी। हाल ही में एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी बस्ती Dharavi के पुनर्निर्माण की पहल Dharavi पुनर्विकास परियोजना ने परियोजना के लिए विजेता बोली लगाने वालों के प्रति पक्षपात के आरोपों के कारण विवादों को जन्म दिया है। अतः विकल्प डी सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। Cholesterol के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, एचडीएल Cholesterol, जिसे कभी-कभी खराब Cholesterol भी कहा जाता है, आपके शरीर के अधिकांश Cholesterol का निर्माण करता है। दो, एलडीएल Cholesterol को कभी-कभी अच्छा Cholesterol कहा जाता है क्योंकि यह आपके शरीर के अन्य हिस्सों से Cholesterol को वापस आपके लीवर में ले जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Cholesterol. Cholesterol एक मोमी वसा जैसा पदार्थ है जो आपके शरीर की सभी कोशिकाओं में पाया जाता है। आपका लीवर Cholesterol बनाता है और यह कुछ खाद्य पदार्थों जैसे मांस और डेयरी उत्पादों में भी होता है। Cholesterol रक्त के माध्यम से लिपोप्रोटीन नामक प्रोटीन पर चलता है। दो प्रकार के लिपोप्रोटीन पूरे शरीर में Cholesterol ले जाते हैं, एलडीएल कम घनत्व वाले लिपोप्रोटीन और एचडीएल उच्च घनत्व वाले लिपोप्रोटीन। अगला प्रश्न है, हाल ही में Ennore Creek खबरों में रहा है, यह क्रीक किस राज्य में स्थित है? A Andhra Pradesh, B Karnataka, C Kerala या डी तमिलनाडु। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी तमिलनाडु। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को।
Ennore Creek, यह तमिलनाडु के तिरुवल्लूर जिले में स्थित एक बैक वाटर है। यह कोसत लयार नदी की एक शाखा है। मुगतवारा कुप्पम में क्रीक बंगाल की खाड़ी से मिलती है, जबकि क्रीक का उत्तरी चैनल पुलिकट झील से जुड़ता है, जो देश की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। दशकों तक यह खाड़ी आसपास के गांवों के निवासियों की आजीविका को बनाए रखती है और तमिलनाडु राज्य तटीय क्षेत्र प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना में इसे सी आर जेड फोर जल निकाय के रूप में सीमांकित किया गया है। Ennore Creek बकिंघम नहर और शेष पुलिकट जल प्रणाली के साथ स्थानीय मछुआरों के लिए बहुत महत्व रखता है। अतः विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, Pat-Mitro Mobile Application के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह jute corporation of India limited यानी जे सी एल द्वारा विकसित एक Mobile Application है। दो, यह छह भाषाओं में उपलब्ध है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Pat-Mitro Mobile Application. कपड़ा मंत्रालय ने हाल ही में जूट किसानों को एमएसपी और कृषि विज्ञान के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करने के लिए Pat-Mitro Mobile Application लॉन्च किया है। यह jute corporation of India limited द्वारा विकसित एक Mobile Application है। अतः कथन एक सही है। इसका उद्देश्य जूट किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी और कृषि विज्ञान के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करना है। यह छह भाषाओं में उपलब्ध है, अतः कथन दो सही है। उपयोगकर्ताओं को सभी सुविधाएं निःशुल्क उपलब्ध कराई जाती हैं। नवीनतम कृषि पद्धतियों और एमएसपी के अलावा jute credential parameters, jute ICARE जैसी किसान केंद्रित योजनाएं, मौसम पूर्वानुमान, जेसीआई के खरीद केंद्रों के स्थान और खरीद नीतियां भी ऐप में उपलब्ध कराई गई हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में पीएम अजय योजना खबरों में है। यह योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत स्थापित की गई है? ए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, बी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, सी ग्रामीण विकास मंत्रालय या डी रक्षा मंत्रालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पीएम अजय योजना। हाल ही में सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री ने राज्यसभा को पीएम अजय योजना के बारे में जानकारी दी है। प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना यानी पीएम अजय 100% केंद्र प्रायोजित योजना है। यह तीन केंद्र प्रायोजित योजनाओं की एक विलय योजना है, अर्थात प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, अनुसूचित जाति उपयोजना के लिए विशेष केंद्रीय सहायता और बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना।
योजना का मुख्य उद्देश्य विभिन्न आय सृजन योजनाओं, कौशल विकास और बुनियादी ढांचे के विकास के माध्यम से लक्षित आबादी की आय में वृद्धि करना है। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नेता ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र की अध्यक्षता की, जिसमें चार प्रस्तावों, स्वराज, स्वशासन, बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षा को अपनाया गया था? A Dadabhai Naoroji, B Gopal Krishna Gokhale, C Ras Bihari Ghosh या डी ए सी मजूमदार। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए दादा भाई नौरोजी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वर्ष 1906 का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे, जिसमें चार प्रस्ताव स्वराज, बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षा को अपनाया गया था। इस अधिवेशन की प्रमुख बात ये थी कि इस अधिवेशन में नरम दल तथा गरम दल के बीच जो मतभेद थे वह उभर कर सामने आ गए। दादा भाई नौरोजी ने अपने अध्यक्षीय भाषण में पहली बार कांग्रेस के मंच से कहा कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है तथा इसे हासिल करना ही कांग्रेस का लक्ष्य है। यद्यपि यहाँ स्वराज शब्द से उनका तात्पर्य ऑस्ट्रेलिया एवं कनाडा के ब्रिटिश उपनिवेशों की तर्ज पर ब्रिटिश प्रभुसत्ता के अंदर स्वशासन से था। इस स्थिति में उदारवादियों ने दादा भाई नौरोजी को इंग्लैंड से वापस बुलाकर कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन का अध्यक्ष बना दिया। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के भाग तीन से संबद्ध नहीं है? ए समान नागरिक संहिता, बी सार्वजनिक फांसी, सी ध्वनि प्रदूषण या डी कैदी को जीवन की आवश्यक वस्तुएं उपलब्ध कराना। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए समान नागरिक संहिता। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। समान नागरिक संहिता शब्द का भारतीय संविधान के भाग चार अनुच्छेद चौवालीस में स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद चौवालीस के अनुसार राज्य पूरे भारत में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है। मैग्ना कार्टा अधिकारों का वह प्रपत्र है जिसे इंग्लैंड के किंग जॉन द्वारा सामंतों के दबाव में जारी किया गया था। यह नागरिकों के मौलिक अधिकारों से संबंधित पहला लिखित प्रपत्र था। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेरह घोषित करता है कि मौलिक अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां शून्य होंगी। यह शक्ति सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद बत्तीस और उच्च न्यायालयों अनुच्छेद 226 को प्राप्त है। हालांकि सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती मामले वर्ष 1973 में कहा कि मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर संवैधानिक संशोधन को चुनौती दी जा सकती है। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है।
निम्नलिखित में से किसने खोज की कि हिग्स बोसोन एक जेड बोसोन और एक फोटॉन में विघटित हो जाता है? ए, राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला, बी, यूरोपीय परमाणु अनुसंधान संगठन, C, Max Planck Institute for Physics या D, Japan Aerospace Exploration Agency. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, यूरोपीय परमाणु अनुसंधान संगठन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हिग्स बोसोन के जेड बोसोन और एक फोटॉन में क्षय की खोज वैज्ञानिकों या शोधकर्ताओं की एक टीम द्वारा एक विशिष्ट शोध संस्थान या प्रयोग में की गई थी, जैसे कि सी ई आर एन यूरोपीय परमाणु अनुसंधान संगठन में लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर। सन एक फ्रेंच शब्द कौंसिल यूरोपियन पाउर ला रिचरचे न्यूक्लियर का संक्षेपण है, जिसका अंग्रेजी अर्थ होता है European Council for Nuclear Research और इसे हिंदी में यूरोपीय नाभिकीय अनुसंधान संगठन के नाम से जानते हैं, लेकिन सर्वाधिक प्रचलित नाम सर्न ही है। गौरतलब है कि सर्न कण भौतिकी की सबसे बड़ी प्रयोगशाला है, जो फ्रांस एवं स्विट्जरलैंड की सीमा पर जिनेवा के उत्तरी पश्चिमी नगरीय क्षेत्र में अवस्थित है। सर्न में 22 सदस्य देश शामिल हैं और वर्तमान में विश्व के 70 देशों के सैकड़ों विश्वविद्यालयों से लगभग 8000 वैज्ञानिक और अभियंता इसमें कार्यरत हैं। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? A Sonbhadra, B Varanasi, C Auraiya, D Lakhimpur Kheri. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। 24 दिसंबर 2018 को प्रधानमंत्री ने वाराणसी के चांदपुर में अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। इस केंद्र में विश्व भर की उन्नत किस्म के चावल को लेकर शोध होते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। बैंकिंग में गैर निष्पादित परिसंपत्ति की क्या भूमिका है? ए, बैंकों के लिए मुनाफा पैदा करना, बी, आर्थिक वृद्धि में योगदान देना, सी, बैंकों की वित्तीय स्थिति का संकेत देना या डी, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुगम बनाना। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।